Good morning my lovely kids, welcome back to EVS class. Kids चलिए जल्दी से अपनी क्या ओपन करना है, प्रैक्टिस बुक है ना, क्योंकि हमारी तो टर्म बुक कंप्लीट हो चुकी है और प्रैक्टिस बुक में अभी एक चैप्टर और बचा है कंप्लीट करने को। और अभी तक हम लोगों ने कौन कौन सा चैप्टर कंप्लीट किया है जरा बताइए, किस किस को याद है? शुरू से चैप्टर स्टार्ट करते हैं हम। Water, weather, the sky, places of worship, people who help us and last chapter important places in our neighbourhood. तो आज हमारा यही चैप्टर हमें करना है, कंप्लीट करना है। तो जल्दी से आप लोग अपनी प्रैक्टिस बुक ओपन करिए और कौन सा chapter, important places in our neighbourhood, यही चैप्टर तो हमें कंप्लीट करना है ना, तो यही चैप्टर आप लोग ओपन करिए और साथ में पेंसिल और इरेजर पकड़ लीजिए और आइए मैम के साथ। आइए kids, important places in our neighbourhood neighbourhood देखिए ये पेज नंबर किस तरह है, पेज नंबर थर्टी वन। आप लोग page number thirty one open करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Answer the following questions. First, where do we buy different things? Kids, हम डिफरेंट डिफरेंट सामान थिंग सामान खरीदने कहाँ जाते हैं? मार्केट ना, ड्रेस, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स या घर का कोई भी आइटम हो। तो आंसर बोलेंगे we buy different things in the market. Second question, where do we go to study? Kids, हम पढ़ने कहाँ जाते हैं? स्कूल, है ना, जो कि अभी हमारा कोरोना की वजह से बंद चल रहा है। Answer, we go to school, we go to school to study. Where do we go to study? We go to school to study. Next, choose the correct answer. Fill in the blank seconds. और यहाँ पे हमें थ्री ऑप्शन दिया, ए बी सी। इस थ्री ऑप्शन में आपको हमेशा की तरह पता है कि इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट होगा जिसे हमें यहाँ लिखना है। चलिए रीड करते हैं। A dash is a place of recreation for children. ऐसा कौन सा प्लेस है किड्स जहाँ पे बच्चे खेलने जाते हैं, इंजॉय करने जाते हैं? वो कौन सा है? Bank, A, B park, C market. कौन सा है किड्स? पार्क। तो पार्क की स्पेलिंग यहाँ लिखी हुई है, इसमें टिक करिए और यही स्पेलिंग यहाँ पे डैश में लिखिए, P A R K, park. A park is a place of recreation for children. Kids, यही बी आप ये बॉक्स हमारा जो खाली बॉक्स है, इसी खाली बॉक्स में आप ये बी लिखिए, ठीक है किड्स। चलिए अब हम सेकंड क्वेश्चन रीड करते हैं। वी बाय मेडिसिन इन, हम मेडिसिन खरीदने कहाँ जाते हैं? A option market, B school, school तो हम पढ़ने जाते हैं और मार्केट तो हम सामान खरीदने जाते हैं। C medical shop. Yes kids, हमारा जो सी है मेडिकल शॉप, यही करेक्ट है, यही आंसर हमारा यहाँ आएगा। हम मेडिसिन खरीदने मेडिकल शॉप जाते हैं। तो चलिए लिखिए मेडिकल शॉप की spelling M E D I C A L medical S H O P shop. We buy medicine in medical shop. यहाँ बॉक्स में आप लोग किड्स सी लिख दीजिए, ठीक है किड्स। चलिए एक बार रीड करते हैं हम। A park is a place for uh, a park is a place of recreation for children. We buy medicine in medical shop. ठीक है किड्स, ये आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया। और देखिए बॉक्स में बी और सी भी लिखा होगा। चलिए अब हम आते हैं होमवर्क। किड्स देखते हैं, पहले रीड करते हैं यहाँ कौन कौन से वर्ड्स दिए हुए। M A R K E T market, P A R K park, S C H double O L school, T H E A T R E theatre, H O S P I T A L hospital, B A N K bank. Kids हमेशा की तरह इन सारे वर्ड्स को हमें किस में लिखना है? कर्सिव लेटर में। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। फर्स्ट क्या है kids? Market. M A R K E T market. ठीक है kids. Next P A R K park, P A R K park. Next S C H double O L school, S C H double O L school. Next T H E A T R E theatre, T H E A T R E theatre. ठीक है किड्स, कर्सिव लेटर में ही लिखिएगा, बिना कर्सिव लेटर के नहीं चलेगा क्योंकि अब आप बड़े हो चुके हो। Next H O S P I T A L hospital, H O S P I T A L hospital. Next bank, B A N K bank, B A N K bank. ठीक है किड्स, देखिए किड्स अभी आपका ये दो बॉक्स बचा हुआ है जिसको आपको कंप्लीट करके उठना है। ठीक है, कौन कौन से वर्ड्स हैं? Market, park, school, theatre, hospital, bank. और एक बार आप लोग करेक्शन भी कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, किसी के भी स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ठीक है किड्स।
किड्स हमारा प्रैक्टिस बुक भी अब कंप्लीट हो जाएगा अगर ये, लेकिन आप कंप्लीट करके उठिएगा। और उसके बाद हमारी टर्म बुक भी कंप्लीट और साथ में प्रैक्टिस बुक भी कंप्लीट। ठीक है किड्स, अब तो हमें सिर्फ रिवीजन करना है और ध्यान रखिएगा कि मैम जितने चैप्टर्स कराइए सिर्फ और सिर्फ उतने ही चैप्टर्स आप लोग पढ़िएगा अच्छे से और सारे स्पेलिंग के साथ। जितने भी आंसर आप याद करेंगे सबके स्पेलिंग भी याद होने चाहिए और साथ में आपको कर्सिव में लिखना भी आना चाहिए। ठीक है किड्स, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.